फोर जी SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। तीसरी जमात उर्दू बाल भारती, Nau ka chakkar। इसमें दो किरदार हैं, दीपू और भोलू। अब दोनों के दरमियान जो मुकालमा है उसे सुनते हैं। दीपू, क्या बात है भोलू, तुम इस कद्र परेशान क्यों हो? भोलू, अजीब बात हो गई दीपू भैया, कुछ समझ में नहीं आ रहा। दीपू, हुआ क्या, कुछ बताओ तो। भोलू, मैं आज सुबह मेले में गया था। दीपू, तो फिर? भोलू, वहाँ मैंने ये नौ गधे खरीदे। दीपू, फिर क्या हुआ? भोलू, मैं उनको अच्छी तरह गिन लिया था, नौ ही थे। मैं एक गधे पर बैठ गया और गांव की तरफ चल पड़ा। थोड़ी दूर चलकर ख्याल आया कि कहीं एक आध गधा इधर उधर ना निकल गया हो। दीपू, तो फिर गिन लेते। भोलू, वही तो किया मैंने, गिना तो सिर्फ आठ गधे थे। दीपू, अरे एक गधा कहाँ चला गया था? भोलू, चारों तरफ देखा, नजर नहीं आया। आखिर में गधे से नीचे उतरा और फिर गिना तो नौ गधे पूरे थे। दीपू, चलो तुम्हारा खोया हुआ गधा वापस मिल गया, अब इन सबको लेकर जल्दी से घर चले जाओ। भोलू, कैसे जाओ भैया, एक गधा फिर गुम हो गया है। दीपू, अरे अभी तो तुम कह रहे थे कि नौ के नौ हैं। भोलू, नौ कहाँ, फिर आठ रह गए। जब मैंने गांव की तरफ जाने से पहले इन्हें गिना तो फिर एक गधा कम था। देखो मैं तुम्हारे सामने गिनता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखा सिर्फ आठ रह गए। दीपू, आठ गधे हैं ना नौ, मुझे तो पूरे दस गधे नजर आ रहे हैं। भोलू, मुझे नौवां गधा नहीं मिल रहा, तुम्हें दसवां कहाँ से नजर आने लगा? दीपू, देखो ये आठ गधे तो तुमने अभी गिने हैं, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नौवां गधा जिस पर तुम बैठे हो। भोलू, अरे हाँ, और दसवां? दीपू, वो जो नौवें गधे पर बैठा है।